So hi everyone, welcome back to the video. So guys, कल भी मैंने Tata Power के बारे में बात करी थी एंड आज के सेशन में इसने अपने एक रेजिस्टेंस पॉइंट था जिसका 238 का 238 का जो एक रेजिस्टेंस पॉइंट मैंने आपको बताया था कल के सेशन में। यहाँ पे कल मैंने एक वीडियो बना के आपको दिया था, उसमें मैंने यहाँ पे कवर किया था कि यहाँ पे 238 एंड 240 का एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो अगर यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करके चलना है तो आप चल सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। बट यहाँ पे आज के सेशन में इसने अपने रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक कर दिया है एंड यहाँ पे अप साइड में सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ से 244 यानी कि 244 का लेवल ब्रेक करता है तो हमें नेक्स्ट जो हमारे अप साइड के टारगेट देखने को मिलेंगे 250, 250 एंड 251, 252 के हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं। ओके, तो गाइस कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इस stock के अंदर, कंटिन्यूसली ये अभी हमारे टारगेट्स की तरफ जा रहा है। ओके एंड गाइस एक यहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन, जिसको यहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है तो 236 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर, करके चल सकता है, ठीक है। एंड uh, आगे कोई दिक्कत नहीं है अभी इस stock के अंदर, अभी आप होल्ड करो। ओके गाइस, जिसको होल्ड रखना है होल्ड करके चल सकता है गाइस, एंड जिसको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वो 236 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर, करके चल सकता है। ओके, तो यही था यहाँ पे Tata Power की अपडेट जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। मैं अभी इसमें होल्ड रख रहा हूँ, मैं अभी 250 260 के, अ, अ, यहाँ पे अराउंड इसको बुक करूँगा। ओके गाइज, तो मैंने अपना व्यू भी बता दिया, तो ठीक है गाइज, जिसके पास है होल्ड रखो, कोई दिक्कत नहीं है। अभी 250 ही जैसे क्रॉस करेगा ये तो एक इंट्राडे के अंदर भी ये stock ट्रेड करने लग जाएगा, तो अच्छा खासा हमें और इसमें मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ओके, तो यही था आज की वीडियो में। Thank you for watching this video.